साल का दूसरा और आखिरी चंद्र ग्रहण लगने जा रहा है और ये चंद्र ग्रहण देव दीपावली यानी कार्तिक पूर्णिमा के दिन लगेगा। अगर हम पंचांग के माने तो 8 नवंबर को साल का दूसरा चंद्र ग्रहण लग रहा है। इस दिन देव दीपावली भी है। तो देव दीपावली ग्रहण से एक दिन पहले मनाने की बातें हो रही है, क्योंकि चंद्र ग्रहण के दिन आप देव दीपावली नहीं मना सकते, इसलिए एक दिन पहले ही मनाई जाएगी। तो चंद्र ग्रहण 8 नवंबर 2022 मंगलवार को है और शाम भारतीय समय के अनुसार शाम पाँच बजकर बत्तीस मिनट से भारत में आरंभ होगा और शाम छः बजकर अठारह मिनट पर समाप्त होगा। चंद्र ग्रहण का सूतक सुबह नौ बजकर इक्कीस मिनट पर शुरू होगा और सूतक शाम छः बजकर अठारह मिनट पर चंद्र ग्रहण समाप्त होने के साथ ही समाप्त हो जाएगा। कहाँ कहाँ दिखेगा चंद्र ग्रहण? देखिए, 8 नवंबर को लगने वाला चंद्र ग्रहण भारत में कोलकाता, सिलीगुड़ी, पटना, रांची, गुवाहाटी आदि स्थानों पर देखा जा सकेगा और दुनिया भर में देव दीपावली के अगले दिन चंद्र ग्रहण उत्तरी और पूर्वी यूरोप, एशिया, ऑस्ट्रेलिया, प्रशांत महासागर, हिंद महासागर, उत्तरी अमेरिका और दक्षिणी अमेरिका के अधिकांश हिस्सों में देखा जा सकेगा। चंद्र ग्रहण से जुड़ी हुई कुछ खास बातें हैं। चंद्र ग्रहण का सूतक काल ग्रहण से 9 घंटे पहले ही आरंभ हो जाता है और ये साल का दूसरा और आखिरी चंद्र ग्रहण है जो भारत में देखा जा सकेगा। तो भारतीय समय के अनुसार 8 नवंबर की दोपहर पूरे दुनिया में ये चंद्र ग्रहण एक बजकर बत्तीस मिनट से शुरू होगा और शाम सात बजकर सत्ताईस मिनट तक रहेगा। मान्यता है कि ग्रहण काल में विशेष रूप से गर्भवती महिलाओं को खास सावधानी बरतनी चाहिए। चंद्र ग्रहण का सूतक काल अशुभ होता है और ग्रहण का सूतक 9 घंटे पहले लग जाता है और ग्रहण समाप्त होने के साथ ही समाप्त हो जाता है। सूतक काल में पूजा पाठ नहीं करना चाहिए, कोई भी शुभ और मांगलिक कार्य नहीं करना चाहिए और चंद्र ग्रहण के दौरान यात्रा करना भी बहुत अशुभ माना जाता है, इसलिए ग्रहण काल में यात्रा करने से भी बचना चाहिए। ग्रहण के समय सोना नहीं चाहिए और ना ही धारदार वस्तुओं का इस्तेमाल करना चाहिए। खासकर जो प्रेग्नेंट महिलाएं हैं उनको ज़्यादा सावधानी इस ग्रहण के समय बरतनी चाहिए। तो ये ग्रहण कब लगता है? देखिए, पूर्णिमा की रात को सूर्य, चंद्रमा और पृथ्वी एक ही रेखा में होते हैं। पृथ्वी के बीच में रहने से इसकी छाया चंद्रमा पर पड़ती है, जो कभी-कभी इसे एक आकर्षक लाल रंग दे देती है। तो इस बार का जो ग्रहण है वो पूर्ण ग्रहण होगा, पूर्ण चंद्र ग्रहण। और अधिकतम ग्रहण के समय चंद्रमा पूरी तरह से पृथ्वी की छाया से ढका रहता है। चंद्रमा के अंदर का भाग सूर्य के प्रकाश से प्रकाशित हो। तो ये ग्रहण भारत के उत्तरी हिस्सों में देखा जा सकेगा। अब देखिए, दूसरा चंद्र ग्रहण है ये साल का और मंगलवार के दिन लग रहा है। हालांकि ये चंद्र ग्रहण को अशुभ माना जा रहा है। वैज्ञानिक दृष्टिकोण से हम माने तो ये एक खगोलीय घटना है और सूतक काल पर खासकर गर्भवती महिलाओं को इस समय से ही बहुत सावधान रहना है। बड़े बुजुर्ग बच्चों को भी सावधान रहने की हिदायत दी जाती है। तो फिलहाल हम आपसे विदा लेते हैं। जानकारी अच्छी लगे तब लाइक कर सब्सक्राइब करें, अपनों से शेयर करें और कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखें। धन्यवाद, हम फिर मिलेंगे।